दोस्तों, क्या हार्ट में जो आवाज़ होती है वो धक धक की आवाज़ होती है कि और भी कुछ अलग किस्म की आवाज़ होती है? आज के इस वीडियो में हम इसी बात पे चर्चा करेंगे कि हार्ट में जो आवाज़ होती है क्या वो धक धक होती है या कोई और आवाज़ होती है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड्स यानी हृदय की ध्वनियाँ। दोस्तों, हार्ट में दो तरह की आवाज़ होती है, जिसमें से पहला होता है फर्स्ट साउंड या जिसको लब कहा जाता है, जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल पर होता है, और दूसरी आवाज़ सेकंड साउंड होता है जिसको डब कहा जाता है और ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल पर होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे हार्ट में दो तरह की आवाज़ होती है, जो फर्स्ट साउंड कहलाता है जिसको लब कहते हैं और सेकंड साउंड जिसको डब बोलते हैं। दोस्तों, हमारे राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ एक होल होता है जहाँ पर एक ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। इसी तरह से लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ भी एक छेद होता है जिस पे एक मिट्रल वॉल्व पाया जाता है। दोस्तों, जब भी हमारे राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड पंप होके चला जाता है या फ्लो होके चला जाता है तो बीच में एक ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। जैसे ही राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड जाता है तो ये ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद हो जाता है और जैसे ही ये ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद होता है तो इसके बंद होने की वजह से एक लब की साउंड आती है। इसी तरह से जैसे ही लेफ्ट एट्रियम से ब्लड हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ जाता है तो बीच में एक मिट्रल वॉल्व होता है। जैसे ही लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड चला जाता है तो इस वजह से ये मिट्रल वॉल्व बंद हो जाता है और इस वजह से भी लब की आवाज़ आती है। इन दोनों ट्राइकस्पिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व का काम होता है कि जैसे ही ब्लड हमारा वेंट्रिकल में चला है तो ये ब्लड फिर से बैक एट्रियम में नहीं जा पाता है इन वॉल्व्स की वजह से। तो जैसे ही ये दोनों वॉल्व बंद होते हैं, इन दोनों वॉल्व के बंद होने के कारण एक लब की साउंड आती है जिसको हार्ट का फर्स्ट साउंड कहा जाता है। इसी तरह से जैसे ही हमारा हार्ट राइट वेंट्रिकल से ब्लड को पंप करता है तो यहाँ पर एक सेमी लूनर वॉल्व होता है। जैसे ही ये सेमी लूनर वॉल्व बंद होता है, इसके बंद होने के कारण हार्ट की एक सेकंड साउंड आती है जिसको डब कहा जाता है। तो इस, इस तरह से इस सेमी लूनर वॉल्व के बंद होने के कारण हार्ट की सेकंड साउंड आती है जिसको हम लोग डब कहते हैं और ये सेमी लूनर वॉल्व के बंद होने के कारण होता है। जैसे ही हार्ट राइट वेंट्रिकल से पंप करता है पूरे हमारे लंग्स के थ्रू, तो यहाँ पर एक जो वॉल्व होता है ये बंद हो जाता है। इसी तरह से जैसे ही लेफ्ट वेंट्रिकल हमारे पूरे बॉडी में ब्लड को पंप करता है एओर्टा के थ्रू, तो एओर्टा और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी एक सेमी लूनर वॉल्व होता है। जैसे ही एओर्टा में ब्लड चला जाता है तो ये सेमी लूनर वॉल्व बंद हो जाता है। तो इसके बंद होने के कारण भी हमारे हार्ट से एक डब की साउंड आती है। तो इस तरह से राइट वेंट्रिकल से ब्लड निकलने के बाद और लेफ्ट वेंट्रिकल के से ब्लड निकलने के बाद जो सेमी लूनर वॉल्व होते हैं, ये दोनों वॉल्व बंद होते हैं। तो इन दोनों वॉल्व के एक साथ बंद होने के कारण से हमारे हार्ट की डब साउंड आती है। दोस्तों, हमारे हार्ट में चार सेट होते हैं वॉल्व्स के, जिसमें से एक होता है कस्पिड वॉल्व, जो होता है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व। ये दोनों वॉल्व हमारे एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ जब ब्लड चला आता है तो ये दोनों वॉल्व बंद होते हैं, जिनके बंद होने के कारण से लब की साउंड आती है। इसी तरह से जब राइट वेंट्रिकल्स और लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड पंप हो जाता है तो यहाँ पर पाए जाने वाले सेमी लूनर वॉल्व्स के बंद होने के कारण से हमारे हार्ट की सेकंड साउंड आती है, जिसको डब कहा जाता है। तो इस वजह से हमारे कस्पिड वॉल्व के बंद होने के कारण लब की साउंड आती है और सेमी लूनर वॉल्व के बंद होने से डब की साउंड आती है। दोस्तों, ये दोनों के दोनों जो साउंड्स होते हैं, इसको हम स्टेथोस्कोप के द्वारा आसानी से सुन सकते हैं, आसानी से महसूस कर सकते हैं। इसी साउंड्स को सुनने के लिए ही डॉक्टर अपने कान में स्टेथोस्कोप लगाते हैं। स्टेथोस्कोप में बहुत ही क्लियरली लब और डब की साउंड आसानी से सुनाई देती है और इसी वजह से डॉक्टर लोग अपने कंधे पे इस स्टेथोस्कोप पर रखे।